साधक श्री हरि विष्णु के लिए Utpanna Ekadashi पर जो उपवास रखते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इस बार Utpanna Ekadashi 8 दिसंबर को पड़ रही है। इस एकादशी पर ज्योतिष के अनुसार कुछ उपाय किए जाए तो वह बेहतर कारगर सिद्ध होंगे। इसके साथ ही जीवन की कई समस्याओं का अंत तुरंत होगा। ज्योतिष आचार्य पंडित अजय दुबे ने बताया कि हमारे सनातन धर्म में ekadasi vrat का बेहद शुभ माना गया है। यह दिन भगवान विष्णु जी की पूजा के लिए समर्पित है। ऐसा कहा जाता है जो साधक इस दिन श्री हरि विष्णु की के लिए उपवास रखते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस Utpanna Ekadashi पर भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। मान्यता है कि जो साधक इस दिन दान पुण्य करते हैं, उन्हें कभी किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता है। ऐसे में इस शुभ दिन पर अनाज का दान अवश्य करें। ऐसा करने से आपकी सभी मुश्किलें दूर होगी। एकादशी के दिन जरूरतमंदों को भोजन कराने एवं उनकी किसी भी प्रकार से आर्थिक मुश्किलें समाप्त करती है।
हरिओम। मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को Utpanna Ekadashi कहा गया है और Utpanna Ekadashi में भगवान लक्ष्मी नारायण के पूजन करने का बड़ा विशेष महत्व है। जिन लोगों के जीवन में अर्थ की कमी है, उनको एकादशी के दिन प्रातःकाल ही सूर्योदय से पूर्व जग करके सूर्य नारायण भगवान की साक्षी में लक्ष्मी नारायण भगवान का पंचामृत अभिषेक करना चाहिए और अधिक से अधिक ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करना चाहिए, गौ माता की सेवा करना चाहिए, गौग्रास प्रदान करना चाहिए। विशेष रूप से गौ माता को अगर आप चने की दाल प्रदान करते हैं, चने की दाल गुड़ के साथ अगर खिलाते हैं, तो भगवती गाय माता के शरीर में संपूर्ण लोक और समस्त देवता निवास करते हैं और भगवान नारायण भगवती माँ लक्ष्मी सहित गौ सेवा से प्रसन्न होते हैं। एकादशी के दिन लक्ष्मी नारायण को प्रसन्नता का ही कार्य करना चाहिए। तो क्योंकि गौ सेवा से लक्ष्मी नारायण प्रसन्न होते हैं, इसलिए गौ माता की सेवा करनी चाहिए, लक्ष्मी नारायण भगवान का पूजन करना चाहिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करना चाहिए। इससे समस्त प्रकार की सिद्धि की प्राप्ति होती है।